Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing well. और सुबह सुबह का वक्त है, जस्ट अभी अभी उठे हैं, नहीं थोड़ा देरी पहले चाय वाय तो हो गया। अभी मैं आई हूँ ब्रेकफास्ट का तैयारी करने। किचन थोड़ा सा मेस्ड है, थोड़ा सा क्लीन है और मैं आज भाजी बनाने वाली हूँ। आज ना ब्रेकफास्ट में ज्यादा कुछ बनाऊंगी नहीं, मैं मयंक से मिला रही हूँ। देखिए मयंक क्या कर रहा है। क्या कर रहे हो आप? आ, मयंक का आज तो मस्ती है। क्यों, कहाँ जा रहे हम लोग? मुंह देखे हो अपना? मयंक का तो मस्ती मस्ती चल रहा है, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा ब्रेकफास्ट रेडी करूंगी और आ, क्योंकि आज ना हम लोग मंदिर जाएंगे तो मेरा ज्यादा काम नहीं है आज। एक्चुअली मेरा तबीयत ठीक नहीं है उतना, लेकिन एक्चुअली क्या हुआ ना, पैर बहुत फूल रहे, पता नहीं क्या हो गया इतना, मतलब डिशवॉशर का मेरा जो सोप है वो खत्म हो गया, डिलीवर नहीं हुआ, खड़ा खड़ा पूरा बर्तन हाथ से मुझे धोना पड़ रहा है कुछ दिन से। क्या हुआ बेटा, हो गया? तो मेरा बेटा पूरा मिल्क फिनिश कर लिया। सो he is ना, मतलब मयंक एक्चुअली ना बहुत समझदार है, उसको बोलो तो ये कर लो बेटा, कर लेता है। ये मेरा एक तसल्ली है कि तबीयत खराब में भी बेटा मेरा साथ दे रहा है, इतना छोटा बेटा है, शेखर जी साथ दे रहे हैं। शायद इसी कोई फैमिली बोलते हैं कि मे, मेरा तबीयत इसलिए खराब हुआ, मैं इन्फॉर्म कर दूं कि मेरा वॉशिंग मशीन खराब हो चुका है। जो वॉशिंग मशीन का भैया होते हैं, जो सर्विस सेंटर में फोन करके बुलाए जाते हैं, वो लोग करीबन एक वीक से आ जाएंगे, कल आएंगे कर रहे हैं। हाथ से सारे कपड़े मुझे धोने पड़ रहे हैं और उसके साथ बर्तन भी मुझे हाथ से धोने पड़ रहे हैं। डिशवॉशर का सोप का भी तीन दिन हो गया, डिलीवरी अभी तक नहीं आया है। तो एनीवेज चलो, life is goes on on and on. तो चलो मैं पहले ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ और आज मंदिर जाना है क्योंकि मंदिर में पूजा है, तो वहां रहेंगे सारा दिन, तो मन में थोड़ा सा तसल्ली भी होगा। कल से फिर पाँच बजे उठो, मैं का स्कूल है, उसका टिफिन रेडी करो, टिफिन लंच बॉक्स रेडी करो, लाइफ is go on. आज उसको छुट्टी कराया गया है, स्कूल में बोल के आई थी कि कल छुट्टी कराएंगे क्योंकि उसको लेके जाना है आज मंदिर। आज तो जाना ही जाना था, बहुत दिन नहीं गए यार, और पूरा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। फिलहाल चलिए फटाफट मैं ब्रेकफास्ट बनाती हूँ।
और ब्रेकफास्ट बनाने के पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे किचन को क्लीन कर लूँगी, क्योंकि दादा सुबह में ब्रेकफास्ट करके निकल गए हैं और आ, मतलब किचन पूरा थोड़ा बहुत फैला हुआ है, क्लीन नहीं है। तो मैं अपना ब्रेकफास्ट बनाने मतलब हम लोगों का ब्रेकफास्ट बनाने के पहले ना थोड़ा सा मैं किचन को क्लीन कर लूँगी। तो क्लीन कर लेने से क्या होता है ना, जो ये सारे गंदे आप देख रहे हैं ना, क्लीन हो जाएगा तो काम करने में मज़ा भी आता है। तो बस क्लीन करने के बाद थोड़ा सा चाय मैं बैठा रही हूँ, क्योंकि सेकेंड राउंड थोड़ा सा चाय पीने का मन हो गया। तो यहाँ पे चाय बन चुकी है हम लोगों की, थोड़ा सा चाय एंजॉय करके आती हूँ। तो चाय एंजॉय करने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में। मैं यहाँ पे बना रही हूँ सिंपल सा आलू का जो भुजिया होता है वही वाला मैं बना रही हूँ यहाँ पे। मैं यहाँ पे ऑनियन गार्लिक कुछ भी नहीं डालने वाली हूँ, क्योंकि आज Guru Purnima है, मंदिर जा रहे हैं, वहाँ पे प्रसाद मिल जाएगा। तो सिंपल सा जीरा डाल के बस इसमें आलू डाल दूँगी और बस थोड़ा सा हरी मिर्च डाल दूँगी, बस हो जाएगा आलू का भुजिया रेडी। बस उतना ही मैं बनाऊँगी आज। और
हे गाइस, अभी हम लोग रेडी हो चुके हैं, मतलब मैं तो रेडी हो चुकी हूँ मंदिर जाने के लिए। मैं ये वाला साड़ी पहनी हूँ। मेरा आउटफिट शायद पूरा मैं दिखाऊंगी आप लोगों को, कैसे दिखाऊं, स्टैंड में लगा के दिखाना पड़ेगा। फिलहाल तो मैं साड़ी पहनी हूँ और अभी मंदिर जाऊंगी। मन, बारिश बहुत हो रहा है, वेदर में दिखाऊं आप लोगों को, वेदर आज का बहुत खराब है। कैसे स्कूटी में जाऊं वही सोच रही हूँ। रुकिए मैं बैक कैमरा से दिखाऊं।
और ये देखिए यहाँ का मौसम का हाल क्या हो रखा है, इतना तेज़ बारिश हो रहा है कि हम लोग निकलने का सोच के भी, रेडी होके भी अभी निकल नहीं पा रहे हैं, इतना तेज़।
आवाज़ें आ रही ना बारिश का, बहुत वेदर खराब है। इस हिसाब से कैसे निकलूं पता नहीं, बहुत बारिश हो रही है। और मेरा रूम का हालत आज आप मत देखो, हाँ मेरा रूम का हालत आज बहुत खराब है। बेसिकली सुबह में उठ के मैं कल से मेरा तबीयत बहुत खराब था, मैं मेडिसिन ली थी और मैं सो रही थी कल पूरा दिन, और इतना मेरा तबीयत बिगड़ गया था, मैं कुछ नहीं कर पाई। आज सुबह से भी ना बहुत लेट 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 लतीफ़ चल रही हूँ। मंदिर जाने का बात था नौ बजे, अभी ग्यारह बज रहा है, अभी तक हम लोग निकल नहीं सके। एक्चुअली निकल नहीं सके इसलिए क्योंकि मैं का ब्रेकफास्ट वगैरह बनाई, बच्चा को ब्रेकफास्ट कराऊंगी फिर ना निकलूंगी, तो यही सब चल रहा था। तो मैंने मैं रेडी हो चुकी हूँ, अभी शेखर जी और मयंक रेडी होंगे तो फिर हम लोग निकलेंगे मंदिर के लिए और मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। फिलहाल मैं अपना आउटफिट कैसे दिखाऊं, रुकिए मैं स्टैंड में मैं दिखा दे रही हूँ मेरा आउटफिट।
मैं स्टैंड तो नहीं लगाई हूँ, मैं दादा का रूम में आ गई हूँ और यहाँ से मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये देखिए, ये है मेरा साड़ी, ये मेरा आउटफिट है। आज मैं ये पहन के जाने वाली हूँ मंदिर, तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दिया थोड़ा सा। और यहाँ पे मैं वीडियो को म्यूट कर चुकी थी क्योंकि बाहर में ना बहुत साउंड आ रहा था गाना बजाने का, तो कॉपीराइट इशू आ जाता।
ये जो साड़ी है ना, ये मेरे लिए बेसिकली बहुत खास है। तो आप लोग पूछेंगे कि मेरे लिए क्यों ये खास है, क्योंकि मैं जाते जाते बात कर रही हूँ। हाँ, लाइट्स ऑफ कर दूँ। ये बेसिकली दादा का रूम है और ये साड़ी खास क्यों है, क्योंकि हम लोग पिछली बार ना जब भुवनेश्वर गए थे पुरी मंदिर दर्शन करने, तो ये वाला साड़ी शेखर जी मुझे गिफ्ट किए थे एक्चुअली, तो इसलिए ये जो साड़ी है ये मेरे लिए बहुत खास है। और मैं किचन में किचन में पूरा क्लीन कर चुकी हूँ, कुछ नहीं है, पूरा खाली है। सुबह में ब्रेकफास्ट वगैरह बनाई थी, तो फिलहाल चलो, मैं मेरा मुंह अंधेरा में काला काला लग रहा है। हाँ, फिलहाल रूम का हालत बिल्कुल मैं नहीं दिखा रही हूँ, बहुत खराब है। मैं आऊंगी फिर रूम सेट करूंगी। फिलहाल चलिए मंदिर चलते, मैं शेयर करूंगी आप लोगों के साथ। हेलो, एटलीस्ट अपना
Hello, good afternoon.
good afternoon, good morning.
आपको तो गुड आफ्टरनून है।
अच्छा, धमाकेदार बारिश हो रही है और मैंने ना पॉनीटेल कर लिया है, खुला हेयर में यार गाइस नहीं हो रहा है, तो ऐसे ही जा रही हूँ, निकल रही हूँ। अभी मुंह पूरा अंधेरा हो गया, बाहर निकलती हूँ फिर मैं बात करती हूँ।
और यहाँ पे शेखर जी भी रेडी हो गए हैं और बहुत तेज़ बारिश हो रहा है बोल के हम लोग सोच रहे हैं कि मतलब रेडी होके हम लोग नीचे आ चुके हैं और मम्मी को ये बोल रहे थे कि मम्मी अब दरवाज़ा बंद कर दो क्योंकि इतना बारिश में मम्मी तो नहीं निकलेगी, घर ही पे रहेंगी। तो चलिए देखिए यहाँ पे इतना बारिश हो रहा था कि हम लोग वेट कर रहे थे कि कब बारिश रुके थोड़ा सा और हम लोग निकले मंदिर के लिए। लेट भी हो रहा था।
Hey guys, finally we reach in मंदिर। अभी ऊपर जा रहे, बहुत बारिश हुआ था रास्ता में, हम लोग रास्ता में अटक गए थे बारिश से। तो चलिए फिर ऊपर के तरफ चलती हूँ।
और ये देखिए मयंक को मंदिर में आके ही उसका बदमाशी मतलब चालू हो गया है। और हम अभी जा रहे ऊपर के तरफ। मेन मंदिर में आप लोगों को शो करूँगी, पहले दिखा चुकी थी तो आप देखो।
और यहाँ पे कीर्तन चल रहा है, भगवान जी का भोग लग चुका है और कीर्तन चल रहा है, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और ये देखिए फाइनली भोग का घर जो होता है मंदिर खुल गया है और ये भोग लगा है। तो मैं खिड़की का इस साइड से देख रही हूँ, अंदर जाना मना है तो बस। और यहाँ पे सब कोई भो, भोग प्रसाद ले रहे, प्रसाद दिया गया था सबको। और जिन लोग को बुज़ुर्ग लोग हैं ना, घुटनों में प्रॉब्लम है, तो वो लोग के लिए चेयर का व्यवस्था किया गया था। बस यही।
गाइस मेरा हाल देखो, प्रसाद दिया जा रहा था, मैं सर्व कर रही थी, तो ये हाल है। नेक्स्ट बैच फिर बैठेगा। सॉरी, हाँ ये दादा का फ़ोन से मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ और बहुत नॉइज़ है गाइस, मैं बाद में बात कर रही हूँ फिर आप लोगों से।
गुड इवनिंग एवरीवन, अभी अभी शाम को जस्ट हम लोग घर आए हैं और सबसे अच्छी बात है मेरा डिश वॉशर का जो सोप है मैं दिखा दूँ, ये देखो, ये अभी अभी डिलीवर हो चुका है। तो ये सबसे अच्छी बात है कि हाथों में हाथों से बर्तन नहीं धोना पड़ेगा। तीन दिन से हाथ से बर्तन मैं धो रही थी। तो चलो फिलहाल मैं घर पे आई हूँ और मेरी चाय बन चुकी है। मैं अभी भी चाय भी बनाई हूँ, जस्ट बहुत टायर्ड हूँ मैं, ब्लॉग को एंड भी नहीं कर पाई थी। फिलहाल मैं चाय पीऊँ और आज मैं कुछ रेसिपी दिखाने वाली नहीं हूँ। ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा मैं आज नहीं कर रही हूँ, छोटा सा ब्लॉग मैं डाल रही हूँ। जी सुबह से मंदिर में थे, बहुत एंजॉय किए हैं और अच्छा लगा एक्चुअली। और वहाँ पे बना था खिचड़ी प्रसाद जो हम लोग ग्रहण किए और बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा दिन गया। फिलहाल मैं यहाँ पे अपना थोड़ा सा चाय पी लूँ और फिर देखते हैं डिनर में क्या बनाती हूँ। सिंपल सा कुछ बना लूँगी क्योंकि पेट हम लोग का सबका भरा हुआ है। जस्ट घर आई हूँ और इतनी टायर्ड हूँ कि और कुछ रेसिपी दिखाने का मेरे में हिम्मत नहीं है। तो मैं ब्लॉग को आज यहाँ पे एंड कर रही हूँ। किसी भी पॉइंट पे मेरा ब्लॉग पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और अगर चैनल में नए हो, आप मेरा ब्लॉग देखते हो तो please do subscribe my blog. तो चलिए यहाँ पे मैं आज ब्लॉग एंड करती हूँ। कल मिलते हैं एक फ्रेश ब्लॉग में। Till then do like, share, comment and subscribe. Just tips on Indian mom with Paroma. तब तक के लिए bye bye, take care and thank you for watching guys. कल मिलते हैं एक फ्रेश ब्लॉग में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।